Hello students, welcome to Old School Mentors. तो हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में आरबीसी के बारे में डिस्कशन करी थी, ठीक है। तो आज के इस लेक्चर में हम किसके बारे में डिस्कशन करेंगे? डब्ल्यूबीसीज के बारे में, ठीक है। ठीक है, क्या होते हैं ये डब्ल्यूबीसीज? व्हाइट ब्लड सेल्स। क्या कहा जाता है इनको? व्हाइट ब्लड सेल्स कहा जाता है। और अगर हम इनके बायोलॉजिकल नेम की बात करें कि इनको biology में क्या कहा जाता है, तो इनको कहा जाता है ल्यूकोसाइट्स। क्या कहा जाता है? ल्यूकोसाइट्स। ठीक है, व्हाइट ब्लड सेल्स और बायोलॉजिकल नेम इनका क्या रहता है? ल्यूकोसाइट्स। ठीक है, डब्ल्यूबीसीज की बात करें कि हमारी बॉडी में डब्ल्यूबीसीज होते कितने हैं, कितने नंबर्स में होते हैं, तो देख लो 4000 से 11000 तक। ठीक है, इतने डब्ल्यूबीसीज हमारी बॉडी में पाए जाते हैं। ठीक है, और अगर हम इनकी शेप की बात करें तो उनकी शेप कैसी होती है भाई? इर्रेगुलर शेप होती है। ठीक है, शेप कैसी रहती है? इर्रेगुलर। ठीक है, जैसे अमीबा होता है ना इर्रेगुलर शेप का, मतलब कोई पर्टिकुलर शेप नहीं, उसी तरह से डब्ल्यूबीसी सेल्स की भी कैसी रहती है? इर्रेगुलर शेप रहती है। ठीक है, या इनको अमीबा शेप्ड भी कई बार बोल दिया जाता है। ठीक है, ठीक है, तो अब इनकी नंबर्स की बात कर ली, शेप की बात कर ली। ठीक है, तो इनकी फॉर्मेशन कहाँ पे होती है? आपको बताया ही था, डब्ल्यूबीसी की फॉर्मेशन कहाँ होती है? बोन मैरो में होती है। ठीक है, फॉर्मेशन कहाँ होगी? बोन मैरो में। ठीक है, अब हमें बताओ ये डब्ल्यूबीसी जो होते हैं हमारे पास, इनका लाइफ स्पैन कितना रहता है? ठीक है, कितने दिन तक ये जिंदा रहते हैं? ठीक है, तो देखो इनका जो लाइफ स्पैन रहता है वो कित-, कैस-, कितना रहता है? 12 से 20 दिन के बीच। ठीक है, ये इनका क्या रहता है डब्ल्यूबीसी का लाइफ स्पैन। ठीक है, और याद रखना डब्ल्यूबीसी को हमने क्या कहा? व्हाइट ब्लड सेल्स कहा। ठीक है, कि मतलब सेल्स बोला, इसका मतलब इत-, इनके सेल्स के अंदर न्यूक्लियस भी प्रेजेंट होता है और माइटोकॉन्ड्रिया भी प्रेजेंट होता है। ठीक है, आपको याद होगा लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था जो आरबीसीज होते हैं, रेड ब्लड कार्पसल्स होते हैं, उनको कार्पसल्स क्यों कहा जाता है? क्योंकि उनके न्यूक्लियस में और उनके सेल में ना ही न्यूक्लियस होता है और ना ही माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट था। ठीक है, लेकिन डब्ल्यूबीसीज के केस में ऐसा कुछ नहीं है।
ठीक है। डब्ल्यूबीसी का जो सेल होता है, ठीक है, उसमें न्यूक्लियस भी होता है, माइटोकॉन्ड्रिया भी होता है, इसलिए हम इसको व्हाइट ब्लड कार्पसल नहीं कहते, हम इसको क्या कहते हैं, व्हाइट ब्लड सेल कहते हैं, ठीक है। तो देखो हमने अब लाइफ स्पैन की बात की, तो नेक्स्ट देखो लाइफ स्पैन के बाद बात करते हैं कि भाई अब हमें बताओ इनका ग्रेवयार्ड कहाँ है, ठीक है। तो इनका ग्रेवयार्ड, डब्ल्यूबीसी का ग्रेवयार्ड कहाँ होता है, तुम्हारे ब्लड में होता है, ठीक है, या फिर लीवर, ठीक है। और मेनली, ठीक है, सबसे ज्यादा कहाँ होता है, मेनली तुम्हारा लीवर में ही होता है, ठीक है। कि ये जो डब्ल्यूबीसीज होते हैं, ठीक है, जैसे इनका लाइफ स्पैन खत्म होता है तो ये टूट जाते हैं, ठीक है, कई बार ब्लड में ही टूट जाते हैं और कई बार कहाँ जाके टूटते हैं, लीवर में, ठीक है। इसलिए ग्रेवयार्ड स्पेशली किसको कहा जाता है भाई, लीवर को कहा जाता है, ठीक है। डेथ इनकी कई बार ब्लड में भी हो जाती है, लेकिन ग्रेवयार्ड किसको कहेंगे, लीवर को कहेंगे। इतनी चीज समझ आई पक्का, ठीक है। अगेन भाई जब हम अपने एम्ब्रियोनिक स्टेज में होंगे, ठीक है, उस स्टेज में डब्ल्यूबीसी की फॉर्मेशन कहाँ होगी, लीवर में होगी, ठीक है। इतनी चीज समझ आई, ठीक है। ध्यान से देखना मैंने क्या बताया, मैंने बताया कि रेड जो आपके पास डब्ल्यूबीसी होते हैं इनको क्या कह-, कहते हो तुम, व्हाइट ब्लड सेल्स कहते हो, कार्पसल्स नहीं कहते, ठीक है। क्यों नहीं कहते, क्योंकि इनके सेल्स के अंदर न्यूक्लियस भी होता है और माइटोकॉन्ड्रिया भी प्रेजेंट रहता है। समझ आई इतनी बात। बायोलॉजिकल नेम देखें तो इनको ल्यूकोसाइट्स कहा जाता है, ठीक है। नंबर कितने पाए जाते हैं भाई, 4000 से 11000 के बीच में पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट शेप की बात की हमने कि इरेगुलर शेप होती है, अमीबा शेप जिसको हम कहते हैं। फॉर्मेशन देखें तो बोन मैरो में होती है और लाइफ स्पैन देखें तो आपका 12 से 20 दिन, ठीक है। तो लाइफ स्पैन के बाद भाई इन्होंने डेड होना है, है ना, टूटना है तो कहाँ जाके टूटते हैं, या तो ब्लड में टूट जाते हैं या तो लीवर में, और मेनली कहाँ सबसे ज्यादा कहाँ जाके टूटते हैं, ये लीवर में, इसलिए ग्रेवयार्ड किसको कहा जाता है, लीवर को कहा जाता है, ठीक है, कि liver is the graveyard of WBCs, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम एम्ब्रियोनिक स्टेज की बात करें तो एम्ब्रियोनिक स्टेज में आपके डब्ल्यूबीसीज कहाँ बनते हैं, लीवर में बनते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम किसकी बात करते हैं, फंक्शंस की बात करते हैं, ठीक है, कि भाई ये डब्ल्यूबीसी जो है इसका फंक्शन क्या है, इसका काम क्या है, ठीक है। तो डब्ल्यूबीसी का फंक्शन क्या है, इट प्रोवाइड्स इम्यूनिटी। क्या प्रोवाइड करता है हमें, इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो भाई इम्यूनिटी क्या चीज है, ठीक है, इम्यूनिटी कैसे कि आपके पास क्या होता है, जब भी आपकी बॉडी में कभी भी कोई फॉरेन पार्टिकल आता है जिसकी वजह से आपको क्या हो जाता है, इन्फेक्शन हो जाता है या कोई भी डिजीज हो जाती है, ठीक है, तो ये डब्ल्यूबीसीज क्या करते हैं, उस फॉरेन पार्टिकल के खिलाफ क्या करते हैं, लड़ाई करते हैं, ठीक है, उनको किल करने का काम करते हैं और हमारी, हमें क्या करते हैं, इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो इसलिए इनको हम ना बॉडी गार्ड ऑफ सेल भी कहते हैं डब्ल्यूबीसीज को, ठीक है, बॉडी गार्ड ऑफ बॉडी, ठीक है, हमारी बॉडी के क्या होते हैं, बॉडी गार्ड्स होते हैं, ठीक है। इनको सोल्जर्स ऑफ द बॉडी भी कहा जाता है, क्योंकि सोल्जर्स का क्या काम होता है, ठीक है, कि हमारी कंट्री में कोई बाहर से ना आए, ठीक है, दुश्मनों को किल करने का काम, वैसा ही काम किसका होता है हमारे यहाँ पे हमारी बॉडी में डब्ल्यूबीसी का काम होता है, ठीक है। तो इसलिए डब्ल्यूबीसी को बॉडी गार्ड ऑफ सेल कहा जाता है और सोल्जर्स ऑफ बॉडी कहा जाता है। समझ आई, ठीक है, कि ऐसा कोई भी फॉरेन पार्टिकल जो हमारे लिए अच्छा नहीं है उसको क्या करते हैं, ये किल करने का काम करते हैं, ठीक है, और हमारी इम्यूनिटी को क्या करते हैं, इंप्रूव करते हैं, ठीक है। तो ये तुम्हारे पास डब्ल्यूबीसी का क्या है, फंक्शन है, ठीक है। तो भाई अब हमें बताओ कि डब्ल्यूबीसी जो है, जो डब्ल्यूबीसी सेल्स होते हैं, ठीक है, क्या ये एक ही टाइप के होते हैं? नहीं, जो तुम्हारे पास डब्ल्यूबीसी सेल्स होते हैं, व्हाइट ब्लड सेल्स होते हैं, ये पांच तरह के होते हैं, ठीक है। मेनली आपको वहां से कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो देखो लिखो अब टाइप्स ऑफ डब्ल्यूबीसी, ठीक है। जो डब्ल्यूबीसी सेल्स होते हैं, व्हाइट ब्लड सेल्स होते हैं, वो कितने तरह के होते हैं भाई? पांच तरह के होते हैं। कौन कौन से होते हैं लिखो जरा, ध्यान से लिखना। ओजिनोफिल, नेक्स्ट तुम्हारे पास आता है बेजोफिल, थर्ड आता है न्यूट्रोफिल, ठीक है, फोर्थ तुम्हारे पास आता है मोनोसाइट्स, फिफ्थ तुम्हारे पास आते हैं लिम्फोसाइट्स, ठीक है। डब्ल्यूबीसी कितने तरह के होते हैं? पांच तरह के होते हैं, ठीक है। डब्ल्यूबीसी में पांच तरह के सेल्स होते हैं। कौन कौन से होते हैं भाई? ओजिनोफिल, बेजोफिल, न्यूट्रोफिल, मोनोसाइट और लिम्फोसाइट, ठीक है। अब ध्यान से सुनना जो चीज मैं बता रही हूँ, ठीक है। अगर डब्ल्यूबीसी के सेल्स की बात करें, ठीक है, कि डब्ल्यूबीसी का कौन सा ऐसा सेल है जो सबसे ज्यादा क्या है, स्मॉलेस्ट है, सबसे ज्यादा छोटा है, तो डब्ल्यूबीसी में जो लिम्फोसाइट होता है ये सबसे स्मॉलेस्ट सेल होता है। क्या होता है ये? सबसे स्मॉलेस्ट, सबसे छोटा, ठीक है। मोनोसाइट्स की बात करें तो मोनोसाइट कैसा सेल होता है? डब्ल्यूबीसी का सबसे बड़ा सेल कौन सा होगा? मोनोसाइट, ठीक है। तो ये तुम्हारे पास लार्जेस्ट सेल होता है। शेप की बात कर रही हूँ, साइज की बात, ठीक है, कि सबसे छोटे सेल्स कौन से होते हैं डब्ल्यूबीसी के अंदर? लिम्फोसाइट्स, और सबसे बड़े सेल्स कौन से होते हैं? मोनोसाइट्स होते हैं, ठीक है। ये चीज पता चली। अब देखो ये टाइप्स ऑफ डब्ल्यूबीसी जो है ना, डब्ल्यूबीसी का काम क्या है? इम्यूनिटी प्रोवाइड करना, ठीक है।
जो भी फॉरेन पार्टिकल तुम्हारी बॉडी में एंटर करेगा उसके अगेंस्ट क्या करना, फाइट करना, ठीक है। तो अब तुम्हारे पास डब्ल्यू बी सी पांच तरह के हैं, ठीक है। ये पांचों के पांचों क्या करते हैं, फॉरेन पार्टिकल के खिलाफ लड़ाई करते हैं, उनसे फाइट करते हैं, ठीक है। अब कौन किससे फाइट करेगा, ध्यान से सुनना। आपके पास ये जो इजिनोफिल और बेजोफिल हैं, ठीक है, ये आपको फर्स्ट लेवल की क्या करते हैं, इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं, फर्स्ट लेवल इम्यूनिटी, ठीक है। आपका ये जो न्यूट्रोफिल है, ठीक है, ये आपके पास आपको सेकेंड लेवल की इम्यूनिटी क्या करता है, प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट आपके पास बचे मोनोसाइट और लिम्फोसाइट। ये जो मोनोसाइट और लिम्फोसाइट हैं ये आपके पास थर्ड लेवल की इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। अब बताओ ये क्या है, first level, second level, third level, है ना, ध्यान से सुनो। अब देखो जब भी तुम्हारी बॉडी में कोई फॉरेन पार्टिकल आता है, बट कौन सा फॉरेन पार्टिकल भाई, जो नॉन लिविंग होगा, ध्यान से सुनते चलना ये चीज को, ठीक है। जब भी कोई ऐसा फॉरेन पार्टिकल आएगा जो किसी की नेचर कैसी होगी, नॉन लिविंग होगी, ठीक है, और वो अंदर जाके तुम्हें क्या करेगा, कोई ना कोई डिजीज देगा, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल में तुम्हें डस्ट पार्टिकल्स कैसे होते हैं, वो नॉन लिविंग नेचर्स के होते हैं, है ना। तो ऐसे नॉन लिविंग फॉरेन पार्टिकल के खिलाफ कौन फाइट करता है भाई, तुम्हारे इजिनोफिल और बेजोफिल। जैसे ही ये नॉन लिविंग पार्टिकल्स हमारी बॉडी में एंटर करते हैं तो हमारे ये जो इजिनो और बेजोफिल हैं ये फटाफट से क्या करते हैं, हिस्टामिन रिलीज करते हैं, ठीक है। हिस्टामिन जैसे रिलीज करेंगे हमें क्या हो जाती है, एलर्जी हो जाती है, ठीक है। तो इसी तरह से ये हमें क्या करते हैं, इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं, फर्स्ट लेवल इम्यूनिटी। इसका मतलब कि जब भी हमें इन्फेक्शन होगी, ठीक है, या कोई भी फॉरेन पार्टिकल अंदर जाएगा, लेकिन कौन सी नेचर का भाई, नॉन लिविंग, जैसे कि कोई डस्ट पार्टिकल चला गया, ठीक है, तो हमारे डब्ल्यू बी सी क्या करेंगे, उसके अगेंस्ट फाइट करेंगे। कौन से डब्ल्यू बी सी फाइट करेंगे, एजिनोफिल और बेजोफिल। समझ आई ये बात, ठीक है। नेक्स्ट देखो मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे न्यूट्रोफिल, ठीक है। अब भाई ये न्यूट्रोफिल क्या काम करता है, तो जब भी कोई pure living particle, pure living, ठीक है, आपकी बॉडी में क्या करेगा, एंटर करेगा, ठीक है, जैसे कि कोई बैक्टीरिया हो गया, फंगस हो गया, ठीक है, लिख लो एग्जाम्पल में बैक्टीरिया, ठीक है, कोई फंगस हो गया, ठीक है, कोई प्रोटोजोआ हो गया, ठीक है। कभी भी कोई लिविंग फॉरेन पार्टिकल, ठीक है, कोई बैक्टीरिया तुम्हारी बॉडी में एंटर कर गया, ठीक है, कोई फंगस, कोई प्रोटोजोआ, ठीक है, जो अंदर जाके तुम्हें इन्फेक्शन देगा, ठीक है, तुम्हें डिजीज लगवाएगा, ठीक है, उनके खिलाफ कौन से डब्ल्यू बी सी फाइट करते हैं भाई, न्यूट्रोफिल फाइट करते हैं, ठीक है। इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, सेकेंड लेवल ऑफ इम्यूनिटी। जब भी कोई प्योर लिविंग, जैसे कि बैक्टीरिया, फंगस, प्रोटोजोआ, जब ये बॉडी में एंटर करेंगे, ठीक है, तो इनके खिलाफ कौन लड़ते हैं, कौन से डब्ल्यू बी सी लड़ते हैं, न्यूट्रोफिल लड़ते हैं। समझ आई ये बात, ठीक है। नेक्स्ट तुम्हारे मैंने बताया कि मोनोसाइट और लिम्फोसाइट, तो भाई ये क्या करते हैं, तुम्हें थर्ड लेवल की इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं। अब ये थर्ड लेवल की इम्यूनिटी क्या चीज है, ठीक है। देखो जब भी तुम्हारी बॉडी में ना कोई वायरस एंटर करता है, समझ आई बात है? जब भी तुम्हारी बॉडी में कोई क्या करेगा, वायरस एंटर करेगा, ठीक है, तो उस वायरस के अगेंस्ट कौन फाइट करता है भाई? मोनोसाइट और लिम्फोसाइट फाइट करते हैं, ठीक है। कौन फाइट करता है? मोनोसाइट और लिम्फोसाइट। अब मैं छोटा सा इसका ना थोड़ा सा बता देती हूँ कि किस तरह से वायरस के साथ ये फाइट करेंगे, ठीक है। देखो जरा, ये तुम्हारे आगे मोनोसाइट, ठीक है, ये तुम्हारे आगे लिम्फोसाइट, ठीक है। जब भी कोई वायरस तुम्हारी बॉडी में क्या करेगा, एंटर करेगा, जैसे ही कोई वायरस क्या करेगा, तुम्हारी बॉडी में एंटर करेगा, तो तुम्हारे जो मोनोसाइट हैं ये क्या हो जाते हैं, एक्टिव हो जाते हैं, ठीक है। जैसे ही ये एक्टिव होंगे तो ये क्या करेंगे, केमिकल रिलीज करेंगे। कौन सा केमिकल रिलीज करते हैं ये भाई? साइटोकाइन, ठीक है। जैसे ही, ध्यान से सुनना, ठीक है, जैसे वायरस तुम्हारी बॉडी में एंटर करा तो तुम्हारे जो मोनोसाइट हैं ये क्या हो जाते हैं, एक्टिवेट हो जाते हैं, ठीक है। और जैसे मोनोसाइट एक्टिवेट होंगे तो ये क्या करते हैं, फटाफट से केमिकल रिलीज करके लिम्फोसाइट के भेज-, पास भेजते हैं, ठीक है। कौन सा केमिकल रिलीज करते हैं ये? साइटोकाइन, ठीक है। तो जैसे ही केमिकल लिम्फोसाइट के पास पहुंचता है, ये लिम्फोसाइट को जाके क्या बोलता है भाई, एंटीबॉडी बनाना शुरू कर दो। क्या कर दो? एंटीबॉडीज बनाना शुरू कर दो। ये एंटीबॉडीज क्या होती हैं? ये एंटीबॉडीज वही होती हैं जो क्या करती हैं, किनके साथ फाइट करती हैं, जो भी बाहर से कोई चीज आई है वायरस के साथ क्या करेंगी, ये जाके फाइट करेंगी। समझ आई बात? ठीक है। अब याद रखना, एक बार एक क्वेश्चन आया भी था, ठीक है, कि लिम्फोसाइट्स जब भी साइटोकिन लिम्फोसाइट के पास पहुंचता है, ठीक है, तो लिम्फोसाइट एंटीबॉडी रिलीज करते हैं या उसके साथ कोई और चीज भी रिलीज करते हैं। तो याद रखना जो लिम्फोसाइट्स होते हैं ये एंटीबॉडीज तो रिलीज करेंगे ही करेंगे, और एंटीबॉडीज क्या करेंगी, अल्टीमेटली जाके वायरस के साथ क्या करती है, फाइट करती है, ठीक है। एंटीबॉडीज के साथ साथ एक और चीज रिलीज होती है जिसको हम क्या कहते हैं, मेमोरी सेल्स। क्या होते हैं रिलीज साथ में, मेमोरी सेल्स रिलीज होते हैं, ठीक है। अब इनके नाम से ही कुछ ना कुछ पता चल रहा है, मेमोरी मतलब याद रखते हैं, ठीक है। अब ये मेमोरी सेल क्यों रिलीज होते हैं, याद रखना, ध्यान से सुनना। अब वायरस आया तुम्हारी बॉडी में एक बार, सबसे पहली बार, ठीक है, ये वायरस आया, ठीक है, जैसे वायरस आया मोनोसाइट एक्टिवेट हो गए, इन्होंने साइटोकाइन लिम्फोसाइट के पास भेजा और लिम्फोसाइट ने क्या किया, एंटीबॉडीज तो बना दी जो इसके साथ जाके लड़ाई लड़ाई करेंगे, फाइट करेंगे, ठीक है, और साथ ही साथ क्या बना दिए इन्होंने, मेमोरी सेल्स बना दिए, ठीक है। अब मेमोरी सेल का क्या काम होता है, मेमोरी सेल की अगर लाइफ स्पैन की बात करें ना, ये लिख लो, लाइफ स्पैन एक बार पूछी गई है, ठीक है, life span of memory cells, ठीक है, अगर मेमोरी सेल की लाइफ स्पैन की बात करें तो ये लाइफ टाइम तक जिंदा रहते हैं। ठीक है, हमारी बॉडी में अगर एक बार ये मेमोरी सेल्स बन जाएं तो ये कभी भी डेड नहीं होते, इनका लाइफ स्पैन क्या रहता है, लाइफ टाइम। ठीक है, तो भाई इनका फंक्शन तो बताओ, करते क्या है ये मेमोरी सेल। ठीक है, तो भाई देखो एक बार तुम्हारे बॉडी में वायरस आ गया था और मेमोरी सेल बन गए थे। ठीक है, अब बाई चांस कभी दूसरी बार हमें फिर से वही इन्फेक्शन हो जाए, कैसे हो जाए, मतलब फिर से वही वायरस हमारी बॉडी में क्या कर जाए, एंटर कर जाए। ठीक है, तो वायरस जैसे वो वो वाला सेम वायरस जो पहले एंटर करा था, ठीक है, अगर फिर से वही वायरस एंटर कर जाए तो इस केस में क्या होगा, तो मेमोरी सेल सबसे पहले एक्टिवेट हो जाएंगे। भाई पहले क्या होता था, यहाँ से मोनोसाइट एक्टिवेट होता था, इसको केमिकल उसके पास भेजना पड़ता था। ठीक है, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, अगर सेम वायरस तुम्हारी बॉडी में एंटर करा है तो फटाफट से मेमोरी सेल क्या बोलते हैं लिम्फोसाइट को, भाई एंटीबॉडीज बनाओ, और कौन से बनाओ, वही वाले एंटीबॉडीज जो तुमने पहले बनाए थे भाई, ये वही सेम वायरस क्या है तुम्हारी बॉडी में आ गया है, है ना। तो देखो उसका काम क्या हो गया है, आसान हो गया है। ठीक है, तो यही काम होता है तुम्हारे मेमोरी सेल का, समझ आई। ठीक है, और ये देख लो लाइफ स्पैन एक बार पूछा हुआ था कि मेमोरी सेल की लाइफ स्पैन कैसी रहती है, लाइफ टाइम। ठीक है, एक बार बन जाए तो हमेशा के लिए हमारी बॉडी में जब तक हम डेड नहीं होते तब तक ये हमारी बॉडी में प्रेजेंट रहते हैं। समझ आई ये बात पक्का। नेक्स्ट देखो क्या देख रहे थे हम, डब्ल्यूबीसीज के बारे में देख रहे थे। ठीक है, अब डब्ल्यूबीसीज की एक बात बताओ कि भाई अगर डब्ल्यूबीसीज आपकी बॉडी में क्या हो जाए, इनकी क्वांटिटी कम हो जाए, डब्ल्यूबीसीज कम हो जाए, ठीक है, तो भाई हमारी इम्यूनिटी क्या हो जाएगी, वीक पड़ जाएगी, हमारी इम्यूनिटी कम हो जाएगी। तो जैसे हमारी इम्यूनिटी कम हो जाएगी हमें कोई भी बीमारी आसानी से लग सकती है। ठीक है, क्यों? क्योंकि हमारी बॉडी में अब इतनी कैपेबिलिटी है ही नहीं है कि किसी फॉरेन पार्टिकल के अगेंस्ट क्या कर सके, हम फाइट कर सके। ठीक है, इम्यूनिटी कम हो गई है तो जैसे ही आपकी बॉडी में अगर डब्ल्यूबीसी का काउंट कम हो जाता है तो आपको कौन सी बीमारी लग जाती है भाई, मैनी डिजीज। ठीक है, कोई भी डिजीज आपको आसानी से लग सकती है। ठीक है, लेकिन देखो अगर यही आपके पास डब्ल्यूबीसी की क्वांटिटी क्या हो जाए, ज्यादा हो जाए, क्या हो जाए, ज्यादा हो जाए, तो आपको क्या हो जाता है, ब्लड कैंसर हो जाता है। क्या हो जाता है, ब्लड कैंसर। ठीक है, इसी को ल्यूकीमिया कहते हैं। ठीक है, ये चीज भी याद रखना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, कि अगर डब्ल्यूबीसी की कमी हो जाए तो क्या हो जाता है, और अगर ज्यादा एक्सेस में बनना शुरू कर जाए तो तुम्हें क्या हो जाता है, ब्लड कैंसर हो जाता है, जिसको हम ल्यूकीमिया भी बोलते हैं। ठीक है, तो ये था हमारा डब्ल्यूबीसी के बारे में। ठीक है, तो हमारा एक और सेल बचा था प्लेटलेट्स, है ना। ब्लड में देख रहे थे सॉलिड कंपोनेंट, आरबीसी हमने लास्ट चैप्टर में डिस्कस करे थे। ठीक है, अभी हमने डब्ल्यूबीसी डिस्कस करे, इसके बाद हम क्या डिस्कशन करते हैं प्लेटलेट्स के बारे में।
ठीक है। अब भाई ये प्लेटलेट्स क्या होते हैं भाई? ये प्लेटलेट्स क्या है? ब्लड कार्पसल्स है, ठीक है। तो अब तो आपको अच्छे से पता होगा कि मैंने अगर कार्पसल्स कह दिया इनको तो क्या मतलब है इस चीज का, है ना। अगर मैंने कार्पसल्स इनको कह दिया, इसका मतलब प्लेटलेट्स ऐसे बॉडी, बॉडी के ऐसे सेल्स होते हैं जिनके अंदर क्या होगा, ना ही न्यूक्लियस होगा ना ही माइटोकॉन्ड्रिया होगा, ठीक है। कि प्लेटलेट्स ऐसे सेल हैं जिनके अंदर ना ही न्यूक्लियस होगा ना ही माइटोकॉन्ड्रिया होगा, इसलिए मैंने बता दिया ये कैसे होते हैं। ब्लड, अ, प्लेटलेट्स होते क्या हैं? कार्पसल्स होते हैं, ब्लड कार्पसल्स होते हैं, ठीक है। इनके कलर की बात करें अगर हम, ठीक है, तो ये कैसे होते हैं भाई? कलरलेस होते हैं। कैसे होते हैं? कलरलेस होते हैं। भाई कितने पाए जाते हैं हमारी बॉडी में, नंबर की अगर बात करें तो भाई ये आपके डेढ़ से साढ़े चार लाख, ठीक है, 1.5 से 4.5 लाख तक हमारी बॉडी में प्लेटलेट्स पाए जाते हैं, ठीक है। अगेन इनकी शेप की बात करें तो इनका शेप कैसा होता है? डब्ल्यूबीसी जैसा ही होता है, मतलब इरेगुलर शेप होता है इनका। कैसा होता है? इरेगुलर शेप, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज, इनका लाइफ स्पैन कितना होता है भाई, ठीक है, कितने देर तक ये जीवित रहते हैं, याद रखना 1 वीक, ठीक है। कितनी देर तक जिंदा रहेंगे ये? 1 वीक तक, ठीक है। 1 वीक मीन्स 7 डेज, 7 ही होते हैं ना, ठीक है। तो 1 वीक मीन्स 7 डेज तक इनका क्या होता है? लाइफ स्पैन होता है, ठीक है। भाई अगर इनका लाइफ स्पैन 7 डेज का है, उसके बाद ये कहीं ना कहीं जाके डेड होते होंगे, ठीक है। तो ये कहाँ पे जाके मरते हैं? आपके पास जो प्लेटलेट्स होते हैं इनका ग्रेवयार्ड होता है स्प्लीन में। कहाँ जाके डेड होते हैं ये भाई? स्प्लीन में। इतनी चीज समझ आई पक्का? अब हमें बताओ इनका फंक्शन, ठीक है। तो प्लेटलेट्स का आपकी बॉडी के अंदर क्या फंक्शन होता है? क्लॉटिंग करने का फंक्शन। क्या करते हैं ये? क्लॉटिंग करते हैं, ठीक है, जिसको हिंदी में हम कहते हैं खून का थक्का जमना, ठीक है। अब क्लॉटिंग किस तरह से <clears throat> कि बाई चांस जब कभी हमें लग जाती है, ठीक है, कोई भी कट लग गया, ठीक है, तो मान लो कि वहाँ से वो खून कभी रुके ही ना बहना, है ना, तो क्या होएगा अल्टीमेटली हमारी बॉडी में एक ऐसा दिन आएगा कि हमारा सारा ब्लड क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। तो अगर ब्लड ही लॉस हो गया तो क्या हम जिंदा रह पाएंगे? बिल्कुल नहीं, ठीक है। तो इसलिए प्लेटलेट्स क्या करते हैं, हमारी बॉडी में क्लॉटिंग का काम करते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है, क्या क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई कौन सा विटामिन होता है जो क्लॉटिंग करने में मदद करता है, ठीक है, कि ऐसा कौन सा विटामिन होता है जो प्लेटलेट्स की मदद करता है क्या करने में, क्लॉटिंग करने में, ठीक है। तो वो कौन सा विटामिन होता है भाई? विटामिन के, याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, विटामिन के होता है, ठीक है। अब एक और बात सुनो, हमारा ब्लड है ना, ब्लड के अंदर प्लाज्मा भी है, आरबीसी भी है, डब्ल्यूबीसी भी है, प्लेटलेट्स भी हैं, सभी अपना अपना काम कर रहे हैं ब्लड के अंदर ही, है ना, डब्ल्यूबीसी अपना काम कर रहे हैं, आरबीसी अपना काम कर रहे हैं। तो भाई अगर ब्लड में प्लेटलेट्स भी प्रेजेंट हैं तो भाई प्लेटलेट्स भी तो अपना काम कर रहे होंगे, ये भी फ्लो कर रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या करते हैं भाई, क्लॉटिंग क्यों नहीं कर देते फिर अंदर ही अंदर, ये भी तो अपना फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं, क्लॉटिंग क्यों नहीं कर देते ब्लड के अंदर ही, ठीक है। तो भाई ये उस टाइम फंक्शन नहीं कर पाते, क्यों नहीं कर पाते? आपकी बॉडी में केमिकल प्रेजेंट होता है जिसको कहते हैं हिपैरिन, ठीक है। ये हिपैरिन होता क्या है? एंटी क्लॉटिंग एजेंट, ठीक है। आपका लीवर क्या करता है, ठीक है, कई बार लीवर बनाता है हिपैरिन को और आपके डब्ल्यूबीसीज भी फॉर्मेशन करते हैं हिपैरिन की, याद रखना, ठीक है। तो आपके ब्लड में लीवर और डब्ल्यूबीसीज क्या करते हैं, इस एंटी क्लॉटिंग एजेंट को सक्रीट करते रहते हैं, हिपैरिन ब्लड में भेजते रहते हैं। और यही हिपैरिन क्या करता है, प्लेटलेट्स को अंदर ही क्या करता है, क्लॉटिंग नहीं करने देता, ठीक है। इस हिपैरिन की वजह से ही आपका ब्लड अंदर ही अंदर क्लॉट नहीं होता। समझ आई बात पक्का? अब देखो कई बार तुमने सुना होगा कि कुछ लोग क्या करते हैं, ब्लड डोनेट करवाते हैं, ठीक है। तुम्हें मैं बता दूं एक चीज कि अगर तुम अपना ब्लड डोनेट करवा रहे हो, ठीक है, दो से पांच मिनट के अंदर ही वो ब्लड क्या करता है, उसमें क्लॉटिंग शुरू हो जाती है। क्यों शुरू हो जाती है भाई, ध्यान से सुनना कि जब तक तो खून तुम्हारे अंदर है, ठीक है, तब तक तो लीवर क्या कर रहा है, हिपैरिन को स्क्रीट कर रहा है, ठीक है, जिसकी वजह से प्लेटलेट्स अपना काम नहीं कर पा रहे, ठीक है। लेकिन जैसे उसको बॉडी से बाहर निकाला, अब तो हिपैरिन है नहीं, अब तो वो क्लॉटिंग कर लेंगे आराम से, है ना। तो इसलिए हमें क्या करना पड़ता है, ठीक है, कि जब भी हम क्या करते हैं, किसी का ब्लड लेते हैं, ठीक है, या ब्लड डोनेट करवाने कोई जाता है, तो क्या किया जाता है, एक एंटी क्लॉटिंग एजेंट उनके ब्लड में डाल दिया जाता है, ठीक है। तो वो एंटी क्लॉटिंग एजेंट क्या होता है भाई, वो होता है तुम्हारे पास सोडियम सिट्रेट, ठीक है। सोडियम सिट्रेट भी as a anti clotting agent use होता है, या फिर तुम्हारे पास सोडियम ऑक्जेलेट भी उसकी तरह यूज होता है। समझ आई पक्का? ठीक है। तो मैंने क्या बताया कि जैसे ही आप क्या करते हो, अपना ब्लड डोनेट करवाते हो, तो दो से पाँच मिनट के अंदर तुम्हारा ब्लड सारा ही क्या हो सकता है, क्लॉट बन सकता है उसमें, है ना, क्लॉट्स बन सकते हैं, जम जा सकता है, ठीक है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि उस टाइम तो हिपैरिन प्रोड्यूस हो नहीं रहा ब्लड के अंदर, ठीक है। तो डॉक्टर्स को खुद से ही क्या करना पड़ता है, एंटी क्लॉटिंग एजेंट क्या करना पड़ता है, ब्लड में इंजेक्ट करना पड़ता है, ठीक है। तो एंटी क्लॉटिंग एजेंट क्या यूज करते हैं उस टाइम, वो सोडियम ऑक्सलेट और सिट्रेट। ये चीज समझ आई पक्का? ठीक है, उतार लो एक मिनट।
ठीक है, नेक्स्ट देखो, अगर प्लेटलेट्स तुम्हारी बॉडी में क्या हो जाते हैं भाई, ज्यादा हो जाते हैं, क्या हो जाएंगे? अगर प्लेटलेट्स की मात्रा हमारी बॉडी में ज़्यादा हो जाएगी तो अंदर ही क्लॉट बनने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। तो क्लॉट बनेंगे तो क्या होगा भाई, हार्ट अटैक। क्या हो जाएगा तुम्हें, हार्ट अटैक होने के चांसेस रहेंगे, ठीक है। तो अगर हम क्या करें कि अगर यही प्लेटलेट्स हमारी बॉडी में क्या हो जाए, कम हो जाए, ठीक है, तो तुम्हें पता है ब्लीडिंग शुरू, ठीक है। मान लो तुम्हें कभी भी कहीं कोई कट लगा तो तुम्हें क्या होगी, एक्सेस ब्लीडिंग होगी, प्लेटलेट्स है नहीं, उनकी कमी है, ठीक है, तो अच्छे से वो क्लॉटिंग वहां पे नहीं कर पाते, ठीक है, तो तुम्हें क्या हो जाती है, एक्सेस ब्लीडिंग हो जाती है, ठीक है। तो अल्टीमेटली वो तुम्हें क्या करती है, तुम्हारे लिए नुकसानदायक होती है, ठीक है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक, मैं एक बार रिवाइज करवा देती हूँ, ठीक है। तो देखो आज हमने किन के बारे में स्टडी करा, डब्ल्यू बी सीज के बारे में, ठीक है, कि उनको कहा क्या जाता है, ठीक है, बायोलॉजिकल नेम उनका क्या रहता है, कितने नंबर्स में पाए जाते हैं, शेप, फॉर्मेशन, लाइफ स्पैन कितना होता है, ठीक है। नेक्स्ट मैंने किसकी बात करी, ग्रेवयार्ड की बात करी, ठीक है, कि डब्ल्यू बी सीज कहाँ जाके डेड होते हैं, ठीक है, तो लीवर में, ठीक है। एम्ब्रियोनिक स्टेज में कहाँ बनते हैं डब्ल्यू बी सीज, लीवर में बनते हैं। फंक्शन, ठीक है। उसके बाद मैंने बताया कि आपके पास जो डब्ल्यू बी सीज हैं ये कितने तरह के होते हैं, पांच तरह के होते हैं, ठीक है, और सबका अलग-अलग फंक्शन होता है, ठीक है, सब अलग-अलग लेवल की क्या करते हैं, तुम्हें इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। और वायरस के बारे में बता दिया मैंने तुम्हें, ठीक है, कि किस तरह से जब वायरस आता है तो आपके मोनोसाइट किस तरह से लिम्फोसाइट को क्या करते हैं, बोलते हैं कि तुम एंटीबॉडीज भेजो, क्या करेंगे वो साइटोकाइन को सक्रीट करते हैं, और वो वही साइटोकाइन लिम्फोसाइट के पास जाके क्या बोलता है कि भाई एंटीबॉडीज रिलीज करो और वायरस को जाके क्या करो, किल करो। और साथ ही साथ वो क्या करता है, मेमोरी सेल्स को क्या करता है, रिलीज करता है, जिसका फंक्शन मैंने बताया, ठीक है। तो लाइफ स्पैन कितना रहता है मेमोरी सेल का, लाइफ टाइम, ठीक है। नेक्स्ट हमने किसके बारे में डिस्कशन करी कि अगर डब्ल्यूबीसी का काउंट कम हो जाए तो तुम्हें बहुत सारी बीमारी लग सकती है, अगर यही डब्ल्यूबीसी का काउंट तुम्हें ज्यादा हो जाए तो क्या हो सकता है, तुम्हें ब्लड कैंसर हो सकता है, ठीक है। तो प्लेटलेट्स की बात की, मैं बायोलॉजिकल नेम बताना भूल गई इसका ना, तो इनको तुम क्या कहते हो, थ्रोम्बोसाइट्स कहते हो, याद रखना, ठीक है। प्लेटलेट्स अगेन क्या होते हैं, ये कार्पसल्स होते हैं भाई, कार्पसल्स मीन इनके सेल के अंदर ना ही न्यूक्लियस है ना ही माइटोकॉन्ड्रिया। बायोलॉजिकल नेम क्या रहता है इनका, थ्रोम्बोसाइट्स, ठीक है। कलर कैसा रहता है, कलरलेस होता है। नंबर मतलब कितनी मात्रा में पाए जाते हैं, डेढ़ से साढ़े चार लाख तुम्हारी बॉडी में प्रेजेंट होते हैं। शेप की बात करें तो इरेगुलर, लाइफ स्पैन कितना रहता है इनका, सेवन डेज, ठीक है। उसके बाद हमने ग्रेवयार्ड की बात की और इसके फंक्शन की बात की, ठीक है। और कौन सा विटामिन, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कौन सा विटामिन क्लॉटिंग में हेल्प करता है, विटामिन के, ठीक है।
तो मैंने उसके बाद एंटी क्लॉटिंग एजेंट के बारे में बताया कि हमारी बॉडी में कौन सा एंटी क्लॉटिंग एजेंट होता है भाई, हिपैरिन। तो ये हिपैरिन क्या करता है, ब्लड को अंदर ही क्लॉट नहीं होने देता, ठीक है, क्लॉटिंग होने से रोकता है, ठीक है। तो मैंने उसके बाद बताया कि कभी हम ब्लड बैंक में जाते हैं तो वहां पे कौन सा एंटी क्लॉटिंग एजेंट यूज किया जाता है, सोडियम सिट्रेट और ऑक्सेलेट। नेक्स्ट हमने किसकी बात की कि अगर प्लेटलेट्स का काउंट हमारी बॉडी में ज़्यादा हो जाए तो हमें हार्ट अटैक हो सकता है, और वही अगर प्लेटलेट्स का काउंट कम हो जाए तो क्या हो सकती है, ब्लीडिंग हो सकती है, ठीक है। तो ये रहा आज का हमारा टॉपिक, होप सो आपको समझ आई होगी अच्छे से। Thank you.